हमिरपुर के टोनी देविक्षेतर में बंदरों के आतंग से ग्रामीन परिशान हो रहे हैं अब बंदरों ने लोगों पर हमला करना शुरू कर दिया है ताजमामले में लिटल इंजल प्राइबेट स्कूल में महिला कर्मी पर हमला कर दिया है जिसमें बड़ी मुश्किल से बंदरों के हमले से महिला ने अपनी जान बचाई और ये सारी घड़ना स्कूल के कैमरे में कैद हो गई है हमिरपुर के टोनी देविक्षेतर में बंदरों के आतंग से ग्रामीन परिशान हो रहे हैं इन बंदरों ने लोगों पर हमला करना शुरू कर दिया है ताजमामले में लिटल एंचल प्राइबेट स्कूल में महिला कर्मी पर हमला कर दिया है जिसमें बड़ी मुश्कत से बंदरों के हमले से महिला ने अपनी जान बचाई ये सारी घटना स्कूल के कैमरे में कैद हो गई है आपको बता दें कि स्कूल करमी स्नेलता गाउन नाट्ची को बंदरों ने बुरी तरह से नोच डला जिसकारन महिला घायल हो गई स्कूल छुटी होने के बाद बच्चों को छोड कर बापिस आई महिला ने बड़ी मुश्किल से अपने आपको बंदरों के हमले से बचाये ये सारी घटना स्कूल के सीसी टीबी कैमरे में कैद हो गई है जिससे बंदरों के हमलों को देख कर लोग भी सहमे हुए है पंचायत प्रधान बविता चोहान ने कहा कि गाउं में बंदरों के हमले बढ़ते जा रहे हैं उन्होंने बताया कि दो दिनों से बंदरों के हमलों से घायल लोग हो रहे हैं उन्होंने जिला प्रशासन से मांग की है कि क्षेतर में बंदों को पकड़ा जाये ताकि ग्रामीन रहत की सांस ले सकें। तो डे वाई डे ये समस्य जो है वो बढ़ रही है और स्कूल में भी लगवक 600 के करीब बच्चे रोज आते जाते हैं तो उनके अभिभावक भी इस वात को लेकर चिंतित हैं। कि इतने सारे बंदर एक एक कहां से यहां पर छोड़े गए हैं। तो मेरा परसासम से उन्हें निवेदन है कि वो इसके लिए कुछ बहतर कदम अठाएं और इलाका वासियों को राहत परदान करें। लिटल एंजल स्कूल के शारीरिक अध्यापक रजनीश कुमार ने बताए कि स्कूल के आसपास बंदरों के आतंग से लोग पहिशान हैं। उन्होंने बताए कि स्कूल में तेनात महिलक कर्मी पर बंदरों ने हमलाक कर घायल कर दिया हैं। जिससे पूरे स्कूल के बच्चे भी डरे हुए हैं। उन्होंने मांग की है कि बंदरों के आतंग से चुटकार दिलाने के लिए प्रशासन जल्द काम करें। पूरे स्कूल में बंदरों का अधंग बहुत जोर से थैदा हुआ है। बुद्वार को लेटलेंजे पूरे स्कूल की स्टाफ दस्या स्नेल अता जो की बच्चों को स्कूल से छोड़कर बापिस आ रही थी। तभी अचाज़क भाई लिपू के पास बंदरों मरस्पर हमला कर दिया। जिससे उसे गंभीर चोटे आई है। सभी आभी भाबों को और बच्चे इस घटना से बहुत डरे होए है। मेही स्कूल पर्ठाणचाया सरीमती सुमन चौहान जी ने प्रसाशन से मांगी है कि बंदरों के आतम से जल्दी से जल्दी निजात दिलाई जाए। ताकि रिश्य में किसी भी बच्चे या साम रिश्य के साथ ऐसी घटना दोबारा ना हो। ताकि भी बंदरों किसी जल्दी निजाता धू प्रसार्ण मिल्दी के बंदरों कि उल्दी अपेश्य के बंदरों कि प्रसाई जाए।